हेलो दोस्तों, नमस्कार, अनिल सांगवान। दोस्तों इम्पोर्टेंट अपडेट जो थी होप मोस्टली सबको पता ही चल गया होगा कि जो प्रमोशन थी और जो न्यू website लॉन्च था और न्यू पैकेज लॉन्च था, वो एक्सटेंड कर दिया है 6 अप्रैल तक। तो जो एक तारीख को होना था वो एक्सटेंड हो गया है का छः तारीख तक। तो छः तारीख तक अपना जो भी ऑफर चल रहा है उसका लाभ उठा सकते हैं, चाहे वो इपिक प्रमोशन हो और चाहे वो टाइटेनियम प्रो प्लस पैक जो सात सौ सतहत्तर यूरो का, वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अपडेट टिल सिक्स अप्रैल, ठीक है, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च को आपने भी देखा होगा साइट काफ़ी हैवी लोड से चल रहा था, काफ़ी ट्रैफिक था, काफ़ी लोग एंट्रियाँ कर रहे थे। उस वजह को देखते हुए ये एक्सटेंड कर दिया है 6 अप्रैल तक। तो जितना भी आप मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हैं उठा लीजिए 6 अप्रैल तक। जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं कर सकते हैं। ये 6 तारीख तक एक्सटेंड कर दिया है, वो इपिक प्रमोशन हो चाहे टाइटेनियम प्रो पैक हो। और ये अपडेट दोस्तों को मिल, जो मेरे ग्रुप में है उनको मिल भी गया होगा, नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का लिंक है, प्रॉपर अपडेट आपको मिलती रहेगी। उसके बाद एक अपडेट डाला था ये, इस अपडेट पे कुछ लोग पूछे कि अनिल भाई क्या है ये। दोस्तों ये बाइनरी पॉइंट जो हमें मिलते हैं, मान लो हमने कोई आईडी लगाया वाइट पैकेज, उसके जो 90 पॉइंट होते हैं और किसी को स्ट्रॉन्ग लेग, पावर लेग के रूप में एक साइड काम होता गया होता गया और वो उसको बाइनरी पॉइंट को पाँच महीने तक यूज नहीं करता है तो वो ऑटोमेटिक लैप्स हो जाते हैं। वो क्यों? काफ़ी दोस्तों ने ये पूछा कि भाई ये क्यों? दोस्तों कंपनी चाहती है कि उनके साथ एक्टिव यूजर ज़्यादा जुड़े। एक्टिव इन द सेंस क्या है, किसी का बाइनरी पॉइंट मिला किसी आईडी का और वो पाँच महीने तक उसको यूज ही नहीं करता है तो वो एक्टिव नहीं है ना। पाँच महीने तक अगर आपको बाइनरी पॉइंट मिला, वो यूज़ नहीं किया तो वो इनएक्टिव बंदा है। यहाँ पे कंपनी ने एग्जाम्पल भी दे रखा है इस पोस्ट में कि कोई आईडी 14 जुलाई 2020 को लगती है, ठीक है, तो उसका पाँच महीने के बाद एक्यूरेट वो बाइनरी पॉइंट ख़त्म हो जाएगा। तो पाँच महीने के पीरियड के अंदर अंदर आपको वो बाइनरी पॉइंट यूज करना है बाइनरी बना के, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ दो इम्पोर्टेंट अपडेट थे मोस्टली बाइनरी पॉइंट के रिगार्डिंग, और जो ऑफर एक्सटेंड हुआ है काफ़ी दोस्तों को पहले ही पता है, लेकिन जिनको नहीं पता है ये उनके लिए है। दोस्तों प्रोजेक्ट कोई भी हो अपने बिहाफ पे स्टडी ज़रूर करें। ज़रूरी नहीं हर प्रोजेक्ट हर बंदे के लिए हर के लिए एक जैसा होता है, सबका अपना अपना नज़रिया होता है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, पहले प्रोजेक्ट को स्टडी करें उसके बाद ज्वाइन करें, उसका मज़ा ही अलग है। तो अगर आपको अच्छा लगे स्टडी के बाद तो ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।